नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं dr. lal pathlabs के बारे में। ये एक पैथोलॉजिस्ट सिस्टम पे काम करते हैं और इनका जो बिजनेस है ये पूरा का पूरा बिजनेस किस पे काम करता है। जैसे आपको ब्लड टेस्ट का रिपोर्ट करना है, आपको यूरिन टेस्ट का रिपोर्ट करना है, आपकी किडनी में कोई प्रॉब्लम है, आपके हार्ट में कोई प्रॉब्लम है, तो जो रिपोर्ट के लिए हम लोग जाते हैं डॉक्टर के पास तो डॉक्टर कहते हैं कि इसका रिपोर्ट करा के लाइए, एक्सरे का, बाकी बहुत सारी चीज़ों का। तो ये सारी चीज़ें कहाँ पे होती है? dr. lal pathlabs के पास में होती है। इनके पास कौन-कौन सी चीज़ें हैं तो अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तो इनके पास एलर्जी का जाँच है, प्रेगनेंसी पैकेजेस है, इनके पास रेडियोलॉजी है, इनके पास अगर हम और चीज़ें देखें तो इनके पास डायबिटीज़ केयर प्रोग्राम है, इनके पास स्वाब शिफ्ट है। तो आप एक चीज़ देखेंगे इनके पास बहुत सारी चीज़ों का पैकेज के फॉर्म में होता है। जैसे आप यहाँ पे देखेंगे ग्लूकोज की टेस्टिंग ये करते हैं, एलर्जी स्क्रीन की टेस्टिंग ये करते हैं, ये एच बी ए वन जो, अ, है उसकी टेस्टिंग करते हैं, ये शुगर एडवांस की टेस्टिंग करते हैं। तो इनके पास बहुत सारी चीज़ों का क्या होता है, पैकेज के फॉर्म में होता है। आप यहाँ जाते हैं और यहाँ पे टेस्ट अपना रिपोर्ट जनरेट करते हैं। तो जैसे लाइफ स्टाइल, अ, डिसऑर्डर में आप देख सकते हैं लंग्स का, हार्ट का, लीवर का, एलर्जी का, इनफर्टिलिटी का। तो इनके पास बहुत सारी चीज़ों का एक बंडल पैकेट के रूप में होता है। आप यहाँ पे जाएंगे, इनके जो चार्जेज होंगे 1200, 1500, 1800, वो चार्ज आप देंगे और ये रिपोर्ट आपको जनरेट करके आपके व्हाट्सअप मोबाइल पे ये क्या करते हैं, सेंड कर देते हैं, आपके मोबाइल पे सेंड कर देते हैं। तो अगर आप यहाँ पे जाके रिपोर्ट कराते हो, कुछ ऐसे जैसे ब्लड टेस्ट कराना है और ब्लड टेस्ट से ब्लड टेस्ट का रिलेटेड यूरिन टेस्ट कराना है, तो आपको जाना भी नहीं पड़ता है। आप यहाँ पे इनका जो प्रोग्राम है वो लेंगे और ये इनके जो पैथोलॉजिस्ट होते हैं जो रखे रहते हैं, ये घर पे आपके आएंगे और कलेक्ट करेंगे आपका जो यूरिन है, ब्लड है, उसको कलेक्ट करेंगे और इसका रिपोर्ट आपको एक दो दिन के अंदर अंदर, मतलब आप समझिए कि एक या दो दिन के अंदर अंदर आपके मोबाइल पे जनरेट हो जाता है, मोबाइल पे सेंड कर दिया जाता है, व्हाट्सएप मोबाइल पे आपके भेज दिया जाता है। तो इस टाइप का इनका बिजनेस है। इनके जो बिजनेस है ये आप देख सकते हैं, इनके जो कुछ डाटा आपके सामने प्रेजेंट है कि इनके पास 10,000 प्लस पिकअप पॉइंट्स है, 4500 प्लस पेशेंट सर्विस सेंटर्स है, 250 प्लस लैब्स है इनके पास, 5000 plus total number of test and panels है। अब तक 50 मिलियन सैंपल इन्होंने कलेक्ट कर चुके हैं, 25 million total number of customer है। तो यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ कस्टमर का मतलब है कि इन्होंने जितने बार जो लोग यहाँ से अप-, अपने चीज़ों को ऑफर के फॉर्म में या फिर जैसे भी ये जाके अपनी फैमिली के फॉर्म में जाके अपना हेल्थ केयर के जो पैकेजेस लिए हुए हैं उनकी ये बात यहाँ पे कर रहे हैं। अब अगर हम इनके फाइनेंशियल डाटा पे आ जाए तो dr. lal pathlabs केवल इंडिया में ही नहीं काम करता है, इनका जो मेन रिवेन्यू है वो, अ, हमारे साउथ, अ, नॉर्थ इंडिया से आता है। नॉर्थ इंडिया से इनका मेन रिवेन्यू आता है, जैसे दिल्ली हो गया, यूपी हो गया और गुजरात, महाराष्ट्र, ये सारी चीज़ों से इनकी मेन रिवेन्यू आती है। साउथ इंडिया से इनकी रिवेन्यू थोड़ी कम है। साथ ही साथ ये बांग्लादेश, श्रीलंका और नेपाल में भी बिजनेस करते हैं। बांग्लादेश में ये बांग्लादेश के नाम से, जैसे बांग्लादेश सब्सिडरी कंपनी के नाम से dr. lal pathlabs Bangladesh, dr. lal pathlabs Nepal, dr. lal pathlabs Kenya के नाम से वहाँ पे इनके बिजनेस चलते हैं।
साथ ही साथ इनके जो और भी लोकेशंस पे इनके काम से, जैसे Bhutan, Sri Lanka, Myanmar, Malaysia, Nigeria, Brunei, Saudi Arab, Maldives, Kenya, Ghana, Qatar, Kuwait, UAE, मतलब इनके बहुत जो अफ्रीकन कंट्री है, अफ्रीकन और एशियन कंट्री को ये मैनेज किए हुए हैं। साथ ही साथ अगर हम यहाँ पे देखें तो इनके जो शेयर प्राइस है वो 50 से 60 परसेंट हमको प्रेजेंट टाइम में डाउन देखने को मिल रहा है। तो ऐसा क्या हो गया इनके बिजनेस में जो 50 से 60 परसेंट का शेयर प्राइस डाउन हो गया? देखिए, कोविड में हर जो भी पैथोलॉजिस्ट कंपनी थी, चाहे एस आर एल हो गया, चाहे dr. lal pathlabs हो गया, जैसे जैसे थायरो केयर हो गया, तो जितने भी लिस्टेड कंपनियां हैं या अनलिस्टेड कंपनियां, इनके रेवेन्यू में काफ़ी ग्रो हुआ था। लेकिन कोविड के बाद इनके जो बिजनेस है थोड़े से डाउन हुए हैं। तो बिजनेस डाउन नहीं हुए, कोविड में थोड़ा सा एक्सपांसन ज़्यादा हो गया था। अभी वो एक्सपांसन जो कंटिन्यूअस जैसे हमारे पॉपुलेशन के हिसाब से और कोई डिजीज़ के हिसाब से, जैसे वायरल फीवर अभी प्रेजेंट टाइम में चल रहा है, तो अब वायरल फीवर चल रहा है तो सभी लोग ब्लड टेस्ट कराए, तो ब्लड टेस्ट कहाँ से कराएंगे? ब्लड टेस्ट के लिए आप किसके पास जाएंगे? डॉक्टर के पास जाएंगे। डॉक्टर का जो चार्ज होता है वो 500-600 रुपये आपका चार्ज लेगा। उसके बाद जिस अपने किसी क्लाइंट, अपने किसी ऐसे लोगों के पास ब्लड टेस्ट के लिए भेजेगा जिनका रिपोर्ट कैसा है, ये भी आ, उनके पास अच्छे मशीन्स नहीं है, इनके पास अच्छे मशीन्स होते हैं dr. lal pathlabs के पास। तो जनरली लोग पैथोलॉजिस्ट में dr. lal pathlabs को ही प्रीफर करते हैं। मैंने, मैंने पर्सनली इनको देखा है कि dr. lal pathlabs, मेरे को भी कोई बीमारी होती है, कभी ब्लड टेस्ट कराना होता है तो मैं dr. lal pathlabs के पास ही जाता हूँ। अब भी एक दो और भी इस कंपनियां धीरे धीरे जो अनलिस्टेड कंपनी जैसे पैथ काइंड्स है, S R L, S R L तो लिस्टेड कंपनी है, साथ में एक रेडिक्लिफ करके है वो भी आ गई है। तो थोड़ा सा इसमें इनकी जो प्रेजेंस थी, जो मार्केट कैप है, उसमें छोटी-छोटी कंपनियां भी इंक्लूडेड हो गई है। फिर भी इस कंपनी का जो ग्रो है, प्रेजेंस है, वो अच्छा खासा देखने को मिलता है। वो कैसे पता चलता है कि कंपनी अभी 15,000 करोड़ की कंपनी है और आगे चल के ये 1,15,000 करोड़ की भी कंपनी बन सकती है फ्यूचर में, ऐसा कोई निगलेक्टेबल नहीं है। साथ ही साथ अगर हम देखें तो स्टॉक का पी 62.5 है और अभी इसका जो इंडस्ट्री पी 33.3 है, तो अपने इंडस्ट्री पी से डबल के स्टॉक पी चल रहा है। तो आपको देखने में बहुत महंगा लग रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है, कंपनी महंगी नहीं है। क्यों महंगी नहीं है? क्योंकि इस कंपनी का जो रिवेन्यू है, ग्रोथ है, अगर हम यहाँ पे पी रेशियो देखें और पी रेशियो पिछले पाँच साल का देखें तो पाँच साल का जो पी रेशियो 59.6 है, तो लगभग कंपनी 60 के करीब चल रही है पी रेशियो में। तो कंपनी पाँच साल के ऑन एवरेज डाटा पे ही चल रही है। अगर हम 10 साल का डाटा देखें तो 10 साल में 53.7 का और मैक्सिमम इनका पी रेशियो देखें तो मैक्सिमम पी रेशियो भी इनका 53.8 का ही देखने को मिल रहा है। तो कंपनी का पी रेशियो 53.8 तक तो रहता ही रहता है, ये एवरेज पी है। और अभी कंपनी का जो पी चल रहा है वो 62.5 है। तो कुछ देर पहले जब इस कंपनी का अभी जो 50-60% कंपनी डाउन हुई है तो इसका मतलब ये सही वैल्यूएशन पे आ रही है, ऐसा नहीं कि बहुत सस्ती हो गई है, ये सही वैल्यूएशन पे अभी प्रेजेंट टाइम में देखने को मिल रही है। कंपनी का जो रोस है, आरओई है, ये दोनों बहुत अच्छे हैं, 25 और 29.4 है, जो कि अच्छे कहे जा सकते हैं इस कंपनी का रोस और आरओई। कंपनी की जो इंट्रिंसिक वैल्यू है 729 है और उसके हिसाब से कंपनी काफ़ी ऊपर देखने को मिल रही है। तो एक तरीके से ये दिख रहा है कंपनी बहुत सस्ती तो नहीं है और कंपनी बहुत महंगी भी नहीं है। ऐसा नहीं है कि 53.8 का इसका पी अगर लगातार चलता आ रहा है और 62.5 की इसकी प्रेजेंट टाइम में पी है, तो कंपनी का वैल्यूएशन, कंपनी का जो रिजल्ट है, कंपनी के जो क्वार्टरली रिजल्ट है, उसके हिसाब से कंपनी अभी थोड़ी महंगी दिख रही है, लेकिन वो अभी थोड़ा और करेक्शन के बाद वो 53.8 की पी रेशियो पे भी देखने को आपको मिल सकती है, ऐसा देखते हुए लग रहा है। अगर हम इसके क्वार्टरली रिजल्ट को देखें तो इसके क्वार्टरली रिजल्ट अभी जो दिसंबर, पिछले दिसंबर क्वार्टर में 497 का था, यहाँ 489 का है, और उससे पहले अगर हम देखें तो वो 452 का था। तो आप यहाँ पे देखेंगे 452, 431, यहाँ पे 607 का रेवेन्यू आ गया था। तो फिर से कोविड जब आया था तो इसके रेवेन्यूज बहुत ज़्यादा क्या हो गए थे, बढ़ गए थे। जितने, जितने लोगों को फीवर हो रहा था वो सभी जाके यहाँ पे क्या कर रहे थे, ब्लड टेस्ट रिपोर्ट या बाकी अपने रिपोर्ट चेक कर रहे थे। तो कोविड की वजह से इनको अच्छा खासा गेन मिला था जून 2021 में। और यहाँ पे देखेंगे उनका नेट प्रॉफिट जो था वो 134 करोड़ के करीब चला गया था। तो ये जो जून 2021 का डाटा देखने को मिल रहा है, छः सिक्स हंड्रेड सेवन करोड़ का इन्होंने सेल्स किया था, वो सेल्स अभी पिछले 1 2 3 4 5 6 6 क्वार्टर तक देखने को नहीं मिल रहा है, जो आपको यहाँ पे जून 2021 में देखने को मिल रहा है। 134 करोड़ का जो इनका नेट प्रॉफिट था, ऐसा नेट प्रॉफिट भी हमको देखने को नहीं मिल रहा। अभी जो नेट प्रॉफिट है वो 54 करोड़ है। तो दिसंबर 2021 का जो डाटा था 497, उससे कंपनी कम सेल कर रही है, तो ये थोड़ी सी चिंता वाली बात है। लेकिन अगर हम इसको ईयरली रिजल्ट से देखें तो ईयरली रिजल्ट में कंपनी पिछले दो साल से जो अभी ये जो प्रेजेंट टाइम में जो टीटीएम चल रहा है ट्रेलिंग 12 मंथ और मार्च 2021 वाला जो 22 वाला डाटा है, उसमें कंपनी लगभग 2000 करोड़ का सेल करके लगभग 350 करोड़, 246 करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट कर रही है। तो 246 करोड़ का अगर हम नेट प्रॉफिट इससे पहले देखें, चाहे क्वार्टरली रिजल्ट को हटा दे, तो लगभग 1300 करोड़ के सेल पे भी कंपनी 220-230 करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट कर रही थी। तो ये जो पिछले 4 साल का डाटा आपको 2020, 21, 22 और 23 का डाटा जो दिख रहा है, तो कंपनी का शेयर प्राइस भी इसी 4 साल के डिफरेंस में देखने को मिल रहा है। अगर हम यहाँ पे शेयर प्राइस में चले जाए तो अगर हम यहाँ जो प्राइस जो देखने को मिल रहा है, जो 56% डाउन हमको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, तो ये 56% डाउन जो हम अभी हमें देखने को मिल रहा है इस वाले प्राइस पे, ये वाला प्राइस हमको अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको यहाँ पे भी देखने को मिलेगा। और ये टाइम पीरियड कब का, ये टाइम पीरियड है फरवरी दो हज़ार 2020 का। तो फरवरी 2020 में जो dr. lal pathlabs का प्राइसेस था वो आज मार्च 2023 में भी देखने को मिल रहा है। तो लगभग, अ, अगर आप यहाँ से काउंट करेंगे तो लगभग 3 साल का टाइम पीरियड आपको देखने को मिल रहा है। तो 3 साल के टाइम पीरियड में कंपनी ने काफ़ी ह्यूज ग्रोथ किया और फिर से वो उसी प्राइस पर चली, रिटर्न चली आई है। वजह यही है क्योंकि इसके जो फंडामेंटल है, फंडामेंटल में जो सेल्स है, सेल्स में ही थोड़ी प्रॉब्लम देखने को मिली है। सेल्स के साथ साथ अगर हम इसके net profit, operating profit margin को देखें तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 25-27% का जो चल रहा था पहले से चल रहा है, तो वही 25-27% का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन चल रहा है। तो सारी वाली जो प्रॉब्लम है वो सेल्स में आई है। तो जब भी कभी किसी कंपनी के सेल्स में प्रॉब्लम आती है तो जनरली उसका शेयर प्राइस करेक्शन के मोड में चला ही जाता है। तो आप यहाँ देखेंगे जैसे ही इसकी कंपनी के सेल्स बढ़ जाएंगे, अब देखिए सेल्स क्या होता है कि हर बार आप देखेंगे कि किसी भी कंट्री में आए अपने परिवार में ही काउंट करेंगे तो हमेशा सभी लोग बीमार नहीं रहते हैं। आप ब्लड टेस्ट का रिपोर्ट कब कराएंगे? जब बीमार होंगे। तो पॉपुलेशन हमारे यहाँ इतनी ज़्यादा है, धीरे-धीरे लोगों के, अ, जो इनकम है वो बढ़ती है, तो अच्छे खासे जगह ये अपनी, अ, अ, रिपोर्ट को चेक कराते हैं। साथ ही साथ साथ हम अभी हमारे इंडिया, इंडियन कल्चर में ऐसा सिस्टम नहीं है, लेकिन धीरे-धीरे ये ग्रो हो रहा है कि लोग हेल्थ पैकेज लेते हैं। ठीक है, वो हेल्थ पैकेज लेते हैं कि भाई अगर मैं बीमार हो गया तो, अ, तब मैं जांच करूँ, उससे अच्छा है कि मैं हर साल अपनी पूरी बॉडी का चेकअप करा लूँगा, अपने ब्लड टेस्ट को करा लूँगा, अपने यूरिन टेस्ट करा लूँगा, हार्ट का, किडनी का, लीवर का, सारी जो, अ, जांचें हैं वो मैं हर साल कराऊंगा अपना और अपने पूरे परिवार का, जिससे क्या होगा कि अगर कोई बीमारी होगी, कोई डिजीज़ होगा तो पहले ही पकड़ में आ, आ जाएगी। तो इन सब चीज़ों को जैसे जैसे ये ग्रो होगा आप देखेंगे कि कंपनियों के sales, net profit, operating profit margin में भी अच्छा खासा ग्रो देखने को मिलेगा। अगर हम कंपनी का रिजर्व देखें, क्या कंपनी के, अ, रिजर्व में कोई प्रॉब्लम है, तो रिजर्व कंपनी का लगातार बढ़ता जा रहा है। मार्च 2011 में 88 करोड़ का रिजर्व था और हर साल आप देखेंगे कि रिजर्व में थोड़ा बहुत ग्रोथ होता देखने को मिल रहा है। तो कंपनी का रिजर्व तो लगातार बढ़ता जा रहा है, कंपनी के रिजर्व में कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिल रहा है। कंपनी का अगर हम, अ, सी डब्ल्यू आई पी देखें, जो, अ, कंपनी है उसमें इन्वेस्टमेंट कितना हो रहा है, करंट इन्वेस्टमेंट कितना है, तो वर्किंग कैपिटल, अ, बोलते हैं इसको। तो वर्किंग कैपिटल की बात करेंगे अगर हम यहाँ पे, तो लगभग 15 करोड़, 7 करोड़, 10 करोड़, यानी कंपनी लगातार, अ, कुछ ना कुछ इन्वेस्ट भी करती जा रही है और जिससे इसके फिक्स एसेट्स भी क्या होते जा रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं। तो ओवरऑल अगर हम इसके फंडामेंटल को देखें तो ये समझ में आता है कि फंडामेंटल में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है। हर, अ, ये थोड़ा सा, अ, ऐसे बिजनेस हैं जिसमें कुछ साल बहुत अच्छे ग्रो करते हैं, फिर कुछ साल, साल दो साल तक ये थोड़ा क्या हो जाते हैं, सिंपली तरीके से ग्रो करने लगते हैं। तो कंपनी के अगर हम प्रमोटर्स की बात करें तो लगभग 55% प्रमोटर्स होल्डिंग है और अब 25% का एफ आईज है, 6% के डी आईज है और पब्लिक के पास में भी 12% की होल्डिंग है। तो एक तरीके से ये समझिए कि ऐसा नहीं है कि सारा माल केवल पब्लिक को चिपकाया जा रहा है, ऐसा भी नहीं है। तो प्रमोटर्स, एफ आईज, डी आईज भी अच्छा खासा माल लेके बैठे हुए हैं। तो यहाँ से फंडामेंटल मेरे को कोई दिक्कत नहीं लग रहा है। थोड़ी सी सेल्स में प्रॉब्लम है, जैसे ही सेल्स अच्छा होगा आप देखेंगे कंपनी का शेयर प्राइस भी अच्छा खासा ग्रो करने लगेगा।
अब अगर हम इसके टेक्निकल एनालिसिस को देखें तो कंपनी अभी 55, 56.67% डाउन है और मैंने इसका पिछला डाटा देखा और उस डाटा में मेरे को कभी भी ये कंपनी 56.6% डाउन देखने को नहीं मिली। तो ये फर्स्ट टाइम इतना है जो कंपनी डाउन हुई है। इससे पहले कंपनी 40-45% ही डाउन देखने को मिलती थी, जिससे आप यहाँ पर देखिए 22% कंपनी डाउन है। और अगर हम और पीछे का डाटा देखें तो ये हमको डाटा देखने को मिल रहा है मार्च 2020 का कोविड वाला टाइम पे। तो कोविड वाले टाइम पे तो इनका ग्रो ही होना चाहिए था, जैसे सारी कंपनियां गिरी थी ये भी गिर गए, लेकिन इनके सेल्स और बाकी चीज़ें ग्रो ही हुए थे। तो यहाँ पे देखेंगे इसमें ह्यूज ग्रोथ भी देखने को मिला। इस गिरावट के बाद अगर आप यहाँ पर रिटर्न देखेंगे तो अच्छा खासा रिटर्न देखने को मिला है। अगर कोविड के बाद का रिटर्न अगर आप यहाँ से मेजर करेंगे तो आपको लगभग 250% का रिटर्न देखने को मिल रहा है। क्यों? क्योंकि इनके रेवेन्यू में अच्छा खासा ग्रो हुआ था, इनका रेवेन्यू ग्रो हुआ था, इनका net profit, operating profit margin सारे ग्रो हुए थे। तो से जो शेयर प्राइस है, देखिए फंडामेंटल अगर अच्छा होगा तभी टेक्निकल में भी इस कंपनी के शेयर्स ग्रो करते हुए देखने को मिलेंगे। अब यहाँ पे देखें तो कंपनी यहाँ पे 27% डाउन है, 43% डाउन है, 24% डाउन है। तो हम अगर पूरा जब से ये कंपनी लिस्ट है, मैंने सारा डाटा देख लिया है, आप भी इसको देख सकते हैं, तो लगभग 25-26% और हाईएस्ट 43% डाउन कंपनी मेरे को देखने को मिली। तो यहाँ पे कंपनी काफ़ी हैवी डाउन है, 56% डाउन है। तो मेरे को लगता है कि जैसे ही नेक्स्ट ईयर आपको अच्छा खासा सेल्स देखने को मिलेगा, इस कंपनी के शेयर प्राइस में भी ग्रो देखने को 100% मिलने वाला है। तो अभी आप क्या कर सकते हैं, अगर आप इस कंपनी में इस कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, देखिए मेरी कोई रिकमेंडेशन नहीं होती, लेकिन आप अगर इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आपको कुछ डाटा अपने दिमाग में सेट कर लेना चाहिए कि हम अगर इस कंपनी का प्राइस इस रेंज पे आता है और इस रेंज से इस रेंज के बीच में रहता है तभी आपको बाई करनी चाहिए। देखिए कंपनी तो डूबेगी नहीं, ऐसा नहीं कि डूब जाएगी, खत्म हो जाएगी, बर्बाद हो जाएगी, ऐसा तो नहीं है। हाँ, अगर थोड़ा टाइम लग सकता है। अगर देखिए आप यहाँ से देखिए जो 56% डाउनग्रेड हुआ है उसमें भी कंपनी लगभग दो साल 565 डेज बिता चुकी है। तो दो साल का टाइम पीरियड का करेक्शन हो गया, क्योंकि दो साल से कंपनी के सेल्स नहीं बढ़ रहे हैं, तो कंपनी लगातार उसका शेयर प्राइस क्या होता जा रहा है, डाउन होता जा रहा है। तो अब एक चीज समझ में आई, जैसे ही कंपनी का सेल्स बढ़ेगा, आप ये मानिए चलिए कि अगर कंपनी का सेल्स जैसे ही इस प्राइस से बढ़ना स्टार्ट आपको देखने को मिलेगा, क्वार्टरली रिजल्ट की बात करें तो क्वार्टरली रिजल्ट में अगर कंपनी का जो सेल्स है वो छः सिक्स हंड्रेड सेवन करोड़ से इससे ऊपर अगर आपको देखने को मिल रहा है तो इसका मतलब आप समझ जाइए कि कंपनी में ग्रो स्टार्ट हो गया है। क्योंकि सेल्स जब तक ये 400-500 करोड़ का सेल्स करते रहेंगे तब तक तो प्रॉब्लम है, तब तक तो करेक्शन मोड में ही कंपनी रहेगी, या तो स्टेबल हो जाएगी, इसी रेंज पे रहेगी, लेकिन ग्रोथ तो देखने को तभी मिलेगा जब कंपनी के सेल्स 600 करोड़ से ऊपर देखने को मिलेंगे। तो आपको क्वार्टरली रिजल्ट भी इसको चेक करना पड़ेगा। साथ ही साथ अगर हम टेक्निकल एनालिसिस के बारे में बात करें तो कंपनी एक अच्छा खासा सपोर्ट रेंज पे खड़ी है। अगर हम इस रेंज की बात करें तो एक अच्छा खासा सपोर्ट रेंज है जिस रेंज पे कंपनी अभी खड़ी है। तो मेरे को लगता है कि इस रेंज से कंपनी बाउंस बैक करनी चाहिए, और अगर बाउंस बाउंस बैक नहीं करती है तो हम एक दो और टेक्निकल कंडीशंस देख लेते हैं कि कंपनी में गिरावट अगर होती तो यहाँ से और कितना नीचे जा सकती है। तो देखिए, अगर इस कंपनी में, ऐसी कंपनियों में गिरावट होती तो आप ये मान के चलिए जो गिरावट है वो 67% तक की गिरावट देखने को मिल सकती है। प्रेजेंट टाइम में अभी ये है। तो अगर हम 67% की गिरावट देखें तो लगभग मान के चलिए जो निकल के आ रहा है वो इस वाले डाटा तक निकल के आ रहा है, यानी जो कोविड के टाइम पे जो गिरावट थी, अगर ये वहाँ देखें अब, हाँ ठीक है, कोविड के टाइम पे जो गिरावट थी वो रेंज तक कंपनी जा सकती है। आप इस चीज़ को नोटिस कर लीजिएगा कि ये जो रेंज है इस रेंज तक भी कंपनी का शेयर प्राइस नीचे देखते, देखने को मिल सकता अगर इसके क्वार्टरली रिजल्ट जल्दी ठीक नहीं होते हैं। और वो रेंज निकल के आ रहा है यहाँ से काफ़ी नीचे है, जो ग्यारह सौ बानवे का र-, अ, निकल के आ रहा है, ग्यारह सौ, ग्यारह सौ, बारह सौ के रेंज पे देखने को मिल रहा है। तो कंपनी यहाँ से काफ़ी नीचे ग्यारह सौ, बारह सौ रेंज पे जा सकती है। और अगर हम वो रेंज देखें यहाँ से कितना डाउन है, अगर अब यहाँ से भी हम डाउन ग्रेड देखें तो यहाँ से भी कंपनी लगभग 25-30% नीचे देखते, देखने को मिल सकती है। तो अभी इस कंपनी में अगर आपको इन्वेस्ट करना है अगर, तो आप इस रेंज को अगर कंपनी ब्रेक, अ, इसके ऊपर जाती है तभी आप इसमें इन्वेस्ट करें, क्योंकि यहाँ पे कोई टेक्निकल सिस्टम देखने को नहीं मिल पा रहा है। ये वाली जो रेंज है आप देख सकते हैं, ये वाली जो मैं आप यहाँ चार्ट लगा देता हूँ दो हज़ार पंचानवे यानी 2030 वाली जो रेंज है, तो 2030 यानी आप यहाँ मान चलिए कि 2050 वाली रेंज अगर आपको कंपनी को देखने को मिलती है तभी आप इस कंपनी में ऊपर की तरफ, आप ये समझ जाइए कि इसका बॉटम बन चुका, अब ये कंपनी ऊपर की तरफ जाते हुए देखने को मिलेगी। अगर किसी को और सेफ, अ, चलना है तो इतना डाउनग्रेड नहीं देखना है तो वो क्या करे, सीधे 200 डीएमए लगा दे यहाँ पे। तो 200 डीएमए का अगर हम प्राइस देखें, रेंज देखें तो ये निकल के आ रहा है 200 डीएमए जो कि 2200 के करीब चल रहा है। तो अगर कंपनी 2200 का रेंज ब्रेक करती है, ये जो 200 डीएमए, ये ब्लैक वाली लाइन जो है वो 200 डीएमए का है, तो 200 डीएमए अगर कंपनी ब्रेक करती है तभी इस कंपनी में पैसा लगा सकते हैं। अभी अगर आप लगे हुए, अभी अब यहाँ पे अगर कोई इन्वेस्टेड है तो आपको यहाँ पे कंपनी को घाटे में सेल नहीं करना चाहिए, क्योंकि अच्छी कंपनी है, ऐसा नहीं कि कंपनी खराब है, फंडामेंटल थोड़ी सी प्रॉब्लम है लेकिन वो जल्दी ही ठीक हो जाएगी और फ्यूचर इसका अच्छा है, फ्यूचर खराब नहीं है। तो लेकिन कंपनी में डाउन है तो अभी ये लोअर हाई लोअर लो वाला रिटर्न दे रहा है, तो भाई इस टाइम पे आपको इसमें इन्वेस्ट करने से बचना चाहिए। पेशेंस के साथ इसको थोड़ा देखना चाहिए, समझना चाहिए, क्वार्टरली रिजल्ट देखना चाहिए। अगर क्वार्टरली रिजल्ट आपको अच्छा मिलता है और साथ ही साथ इसमें अगर इस दो हज़ार, ढाई हज़ार, दो हज़ार का जो रेंज है, 2030 वाला जो 2050 वाला रेंज है, इसको अगर ब्रेक करें तो आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। और किसी को एकदम सेफ चलना है तो अगर ये 200 डीएमए जैसे ही ये कंपनी ब्रेक करती है आप उसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं और 200 डीएमए के थ्रू आप आगे चल सकते हैं। क्योंकि अगर आप देखेंगे तो इस प्राइस रेंज पे अगर आप यहाँ पे ध्यान से समझें तो ये जो टाइम पीरियड था जून 2020 का, इस जून 2020 से पहले ये कंपनी कभी भी 200 डीएमए को ज़्यादा ब्रेक नहीं की है। अगर आप नोटिस करेंगे तो 200 डीएमए के कंपनी नीचे इस केस 17 में आई थी और उसके बाद थोड़ा बहुत अगर आप नीचे देखेंगे तो 2018 में थी। तो जैसे ये 200 डीएमए के नीचे आती है ये ऊपर की तरफ ग्रो कर गई थी, लेकिन अभी ये इसने 200 डीएमए को अच्छा खासा तरीके से ब्रेक किया हुआ है। तो अगर ये 200 डीएमए को यहाँ ब्लैक लाइन देख सकते हैं आप, तो यहाँ पर 200 डीएमए को अच्छा खासा ब्रेक किया हुआ और नीचे चल रही है। तो अगर जैसे ये कंपनी 200 डीएमए को फिर से ऊपर की तरफ ब्रेक करे तो आप समझिए कि आपको ये सही टाइम है इसमें इन्वेस्टमेंट करने का। और अगर ये 200 डीएमए को ब्रेक करने के बाद भी अगर यहाँ से आप इन्वेस्ट करते हैं तो आपको टॉप पर तक जाने में लगभग 83% का रिटर्न देखने को मिल जाएगा। तो अभी dr. lal pathlabs में मेरे हिसाब से आपको आ, केवल वॉच एंड वॉच करना चाहिए। यहाँ पे इन्वेस्टमेंट का कोई आ, मतलब मेरे को नहीं लग रहा कि आप यहाँ से इन्वेस्टमेंट करके अच्छा खासा रिटर्न जनरेट कर पाएंगे, क्योंकि अभी कंपनी एक सपोर्टिव रेंज पे है। लेकिन अगर इस कंपनी क्वार्टरली रिजल्ट देख के मेरे को लग रहा है कि अगर ये सपोर्टिव रेंज और ब्रेक हो गया तो, क्योंकि दूसरी बार ये कंपनी यहाँ पे फिर से सपोर्ट ले रही है, लेकिन अगर इसको ब्रेक करेगी तो मेरे को लगता है कि ये कोविड वाला जो प्राइस है इसको भी टेस्ट कर सकती है कंपनी, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो अगर यहाँ कोविड वाला प्राइस टेस्ट करेगी तो आप समझ रहे हैं कि कोविड वाले प्राइस काफ़ी नीचे है, अभी प्राइस चल रहा है अट्ठारह सौ और आप ग्यारह सौ के रेंज में चले जाएंगे तो यहाँ से पच्चीस से तीस परसेंट का डिस्काउंट देखने को मिलेगा। जो अभी सत्तावन परसेंट है वो बढ़ के सिक्सटी सेवन परसेंट नीचे देखने को मिलेगा। तो अगर कभी कंपनी सिक्सटी सेवन परसेंट नीचे चली जाती है तब, तो अगर कंपनी सिक्सटी सेवन परसेंट नीचे चली जाती है तो मस्ट बाई वाले कैटेगरी में चली जाएगी, तब आप उसको एकदम आंख मूंद करके बाई कर सकते हैं एक अच्छे खासे लॉन्ग टर्म के गेन के लिए। लेकिन अभी मेरे हिसाब से कंपनी को आप केवल वॉच एंड वेट वाले कंडीशन में रख सकते हैं और 200 डीएम में ब्रेक करने पर ही इसे बाई कर के आप 83-84% का रिटर्न आने वाले एक से डेढ़ साल के अंदर पा सकते हैं। ऐसे ही अच्छी वीडियो के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने जो शेयर आपने अपने पोर्टफोलियो में लेके रखे हैं और वो नीचे हैं, डाउन है, और उसमें अगर आपको कुछ जानना है तो आप नीचे कमेंट करें, अपने पोर्टफोलियो का जो शेयर है उसको बताएं कि ये कौन सी पोर्टफोलियो, कौन से शेयर के बारे में आप नॉलेज जानना चाहते हैं। और ऐसे ही फंडामेंटल और टेक्निकल एनालिसिस के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। Thank you, thank you so much.